तो बाबा देवदी देव महादेव करते हैं ये तीन घड़ी तीन अपल तीन नक्षतर तीन समय तीन दिन में जो शूल मुझे समर्भित करता है उसके जीवन से में शूल हटा देता वो तीन दिन लिखें इसकंद पुराण माराज बेसाक महिने में जो प्रदोश आती है बेसाक के महिने में बहुत ध्यान से सुनना भाई जो अपनी जिन्दगी से बहुत तंग आ गए हो परिशान हो गए हो कश्ट में जीवन जी रहे हो बहुत दुखी हो गए हो उनके लिए ये सकंद पुराण का चरित्र फिर मिले ना मिले अप्रेम से सुनने वाउस पहला बेसाक महिने की प्रदोश चाहे वो सनीचरी प्रदोश हो चाहे रविवार की हो सोंबार की हो मंगल की हो बुदभार की हो गुरुवार की हो शुकरवार की हो शनिवार की हो कोई विवार की हो पर बेसाक महिने की प्रदोश प्रद दूब रहा हो, बस दूबा ही हो, और उस समय पर सूरी के डूबन के तुरंत बाद, बाबा को धतूर के साथ में बेल पत्री ना चड़ाते हुए, बेल पत्री के ब्रक्च के साथ काटे, बाबा के शिवलिंग पर समर्पित करे जाते हैं। महाराद अपनी जिन्दगी में अर्चनों को हटाने के लिए कि आप जिस वेपार में उत्रें जिस वेवसाय में उत्रें जिस नोकरी में उत्रें आप दिल से करें आपको तरक्की मिलेगी आप हार नहीं सकते नीचे नहीं आ साथ उन्नती पर ही चड़ें लिए एक विशाक मास की प्रदोश दूसरा शिवरात्री के दिन मध्यान का समय माराजा जो बड़ी शिवरात्री होती है माग की बड़ी शिवरात्री के अंतरगत मध्यान का समय में दोपाहर के ठीक बारा वजे चाहे फिर वो कोई भी दिन हो माराजा शिवरात्री जिस दिन पढ़ रही हो उस दिन भी धतूरे के साथ बाबा को साथ काटे बेलपत्री के व्रप्षके समर्पित होते हैं माराजा इसमें आप ये वाले जो काटे हैं जो शिवरात्री के दोपाहर 12 वजे वाले हैं अगर कोई मदीरा पीने वाला हो वैसन में डूबने वाला हो कोई जुआ खेलने वाला हो कोई गलत वैश्या व्रत्ती करने वाला या अपने मार्गत से विचलीत कोई व्यक्ती है उसके लिए भी ये काटे बहुत काम आते हैं दूसरा पारवती तेरे द्वारा तेरे नैन अश्रू से जो प्रगटा हुआ बेल का व्रक्ष है दृतिये शूल में वहां धारण करता हूँ तरतिये शूल पीसरा शूल जो वर्णन करा गया महराज भगवानी श्रावन के महिने में स्रावन के महिने में जो भी दूसरा सुम्बार पड़े जो भी पड़े स्रावन के महिने का जो दूसरा सुम्बार होता है उस दूसरे सुम्बार में रात्री के समय पर अर्थात शास्त्र अब घड़ी और पल का इसमन करेंगे तो रात्री के बजेंगे दस से बारा बजे मारे दस से बारा के बीच में धतूरे के साथ बाबा कुछ शूल समर्पित होता है महाराज ये भी हमारी बांधाओं को हमारी तकलीफों को वेपार विसाय के लिए नौकरी सर्विस के लिए बहुत सारे एक्जाम में पेट लिए गवर्मेंट एक्जाम के लिए वेट लिए नहीं हो रहा ये तीन बार मेरे शंकर को बेल पत्री के ब्रच के शूल समर्पित होते हैं उस कि बाबा बोले नाथ जी के नए नश्रू से जो प्रगट हुआ वो रुद्राक्ष का पोधा है माता पारवती के नए नश्रू से जो प्रगट हुआ वो बेलपत्री का पोधा है और उमा और महेश जिस महेश के वंसज हैं महेश्वदी जिनकी बारा खाम प्रगटी है भगवान महेश के द्वारा वो महेश उमा उमा और महेश का जो चरितर है कि उमा और महेश का प्रगट हुआ उमा और महेश जब दोनों आनन्द में विवहर होकर जब चलते हैं और दोनों के बेठने से तप मुद्रा से जो पोधा उत्पन होता है वो शमी का पोधा शमी का पोधा तो एक बात द्यान दखिए शिवजी के द्वारा जो निर्मित हुआ उसमें कोई शूल नहीं है उसमें कोई काटे नहीं है पारवती के द्वारा जो निर्मित हुआ बेल पत्री का पोधा उसमें काटे हैं और पारवती के मिलन से भी जोत्पन हुआ है शंकर के साथ में उसमें भी काटे हैं शमी के पोधे में भी काटे हैं शमी के विरक्ष में भी काटे है तो पारवती जी इसकंद पुराण में प्रिश्ण कर रही है भोले नाक जी से कि प्र पर मेरे द्वारा जो निर्मित हुआ उसमें शूल क्यों आया है, उसमें काटा क्यों आया है, थोड़ा सा माता हूँ, मेरी जीजी हो, आपको थोड़ा बुरा तो लगेगा इस प्रसंग को सुनकर, पर लग जाए, पर आज कथा निकली है तो सुन लिए, कि शिवजी जिस रुद्राक्च को उत्पन कर रहे हैं, उसमें शूलता नहीं है, पर पारवती जी जो संग में मिली है, उसमें भी शूलता है और पारवती के द्वारा जो प्रगट हुआ बिलपत्र, उसमें भी शूलता है, तो भगवान महादेव बोलते हैं पारवती मैं तुझे कुछ कहूं और कहने पर तुझे तेरे हिर्दाएं में कोई बात चुब है शूल लगे तो मुझे ठीक नहीं लगेगा नहीं नहीं आप कहिए परवु मैं सुनने के लिए तैयार हूँ आप तो बोलो कि कारण क्या है भगवान करते हैं पारवती बसंतर इतना है नारी का जो सुभाव होता है इस तरी का जो सुभाव होता है उसके हिर्दाएं में छोटी छोटी बात के शूल बहुत होते है जेठा त्मारे पापा ने यह कर दिया नारी के लिए तर ये शूलता रहती है तो पारवती जी जितना अपने करा उतना अपने करा। और जितनी साधना आपने करी उतनी साधना मिने करी और जितना अहरादना दिल से आपने करी उतनी अहरादना दिल से मिने करी फिर इसमें शूलता कहां से आगए भगवान शिव बोले बस पारवती बात इतनी सी है कि जब मैं अहरादना करने बेटता हूं पर पारवती जब तु अराधना करने भी बेटती है ना तो तेरी चित्य ब्रत्ती में कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में कोई शूल आही जाता कई माताओं की आदत देखी साथ भगवान की सेवा करने बेटी है तो भी भीतर थोड़ा सा शूलता भरी हुई है महाराज खटे कर लिए मैंने बोला तब उससे कि वहां रख ले थी बताओ इतनी सारे यहां पर लाकर रख दी है अब इसकी सेवा करना पड़ रही है अब यह करना पड़ रहा है परशाद लेने के लिए रसोई घर में गई बगवान का भोग लगाने के लिए तो उसमें भी शूलता आ गई इतने घंटों से मैं समान डोंडरी फिरीज में मिली नीरा में रख्ये गई थी बगवान जाने कहां चले गई बगवानों को वस्त्र पिना रही है तो शूलता ह अलमारी का ड्राज खोला इसमें मैंने समान रखा था ना जने बगवान का शूलता आ गई बोजन करने वेटे तो शूलता है कोई कारे के लिए जा रहे हो तो शूलता है अरतात कहीं ना कहीं नारी के जीवन में शूलता बढ़ी हुई है और पारवती जब तुम भजन करो था गैँ आतला लेगे जो पारवाती जी न खा बोले नहां तो क्या आप मुझे स्विकार नहीं करेंगे बल्पत्री के रूप में क्या मुझे स्विकार नहीं करेंगे शमी पत्र की रूप में पद्म पुराण इसकंद पुराण लिंग पुराण नरवदा पुराण और श्युमहा पुराण ये सारी पुराणे वर्णन करती है पारवती जी का खंड आनंद वर्चत कर रहा है वर्णन कर रहा है पारवती खं करते हैं भगवान करतें नहीं नहीं दारंच तो करूंगा इस दाली जो काटे शूल रहते हैं भगवान चुबो धार repertoire नहीं करते पत्ते को निकाल लीजिए तोड़ लीजिए उतार लीजिए और फिर भगवान को वो प्रेम से समर्पित करो तो भगवान शिकार करना पर भोले ना